जारकरण में कोवीड ठीका करण की सुस पक्रिया की रफ्तार देने के लिए वीकेंड महा ठीका करवियान की शुरुआत की गई है इसके दर शुकरवार शानिवार अविवार को हर दिन डिर लाग लोगों को ठीका देने का लक्ष रखा गया है तीन दिनों में साड़े चार लाग लोगों को ठीका देने का लक्ष रखा गया है पुर्वी सिंभूम जिला में परसु डी पंचायक शेतर में लोगों को मोबाइल वैक्सिनेशन के जरी ठीका दिया जा रहा है इस सिंटर का जाज़ा लिया हमारे सायोगी प्रभात कुमार ने तीन दिनों का महा वैक्सिनेशन कारिकरम चलाय जा रहा है जो गाँ गाँ जाकर वैक्सिनेशन वैन गाँ के लोगों को जागरू करेगी और उसे वैक्सिन देगी अभी मैं हूँ एक पंचाय छेतर में आपको दिखाना चाहते है यहाँ जो वैक्सिनेशन वैन है वो यहाँ पहुचा है और जो छेतर के जो पंचायत के लोग है उन्हें मोटिवेट करके यहां तक लाया जा रहा है ताकि लोगों को वैक्सिन दिया जा सके आपको पहले एक बर वहन दिखा देते हैं यह जिला प्रशासन के द्वारा यह वहन है जो पंचाय छेतर में जाता है शेहरी छेतर में जाता है तो अभी क्या हुग गया है 45 प्लस के कुछ ऐसे भी हमारे अंचल में अभी भी जरूरत है उन लोगो को जैसे हमारे हम लोग ने कहे थे कि 18 से लेकि जो 44 का है वह हम लोग देंगे बोलके पर कल ने आदिशा है कि 45 अगर किसी को जवड़त है इस अंचल में तो उसका पहले आप लोग करा लेजे तो हम लोग ने सर्वे किये हैं कल रात से तो आभी भी देख रहे कि 45 प्लस बाकी है पंचायत में खास करके ग्रामिंग चत्र में जो बहुत अच्छा हमारे पास में एक मतलब शुविदा उपलब्ध हुई है तो वहां अब देखें और मैं समस्ता हूं कि इससे लोगों को बहुत लाब हो रहा है वैसे लोग जो स्लोट में परिशानी हो रही है वो हमें बंग बंदू जो है उन्होंने हमें डेटा दिया उस रहे हैं मेरा यही रिक्वेस्ट है सबसे कि आकर के जद से जद संख्या में वैक्सीन लें साइगी आनवर के साथ प्रभात न्यूज 11 भारत